24 फरवरी की शाम में पुर्विधायग राजी पाल हत्या कांड के गवाह उमेश पाल की हत्या कुछ हत्यार बंद लोगों ने फाइरिंग करके तथा बम फेक के की थी उस दौरान उनकी सुरक्षा में लगे दो पुलिस के जवान भी घायल हुए थे बाद में हमारे दोनों जवान भी शहीद हुए शहीद जवानों के परिवार जनों को शाशन के द्वारा जो अनुमन साहेता राशी थी वो महिया करा दी गई है तथा इस घटना करम में जो अभियोग खाना धूमन गंज पे कायम हुआ था उसमें छे लोग नामजद थे तथा कुछ अन्य लोग शामिल थे इस करम में पुलिस ने सुरू से ही प्रकरण की महत्ता को समस्ते हुए विशेस टीम में गठित की थी इसके लिए हमारे स्टीएफ की टीम भी लगाई गई थी प्रती दिन इस प्रकरण का अनुस्रमण पुलिस महानी देशक उत्तर प्रदेश के द्वारा स्वयम किया जाता था तथा शासन को अउगत कराया जाता था दिनांक 24 तारिक को 24 फर्वरी को इससे जुड़ा एक व्यक्ति अर्बाज जो कि उस दिन क्रेटा गाड़ी को चला रहा था घटना के दिन उसकी एक पुलिस मुद्भेड में व्यक्तिव हुई थी तथा इसका एक साजिश करता सदाकत 27 फर्वरी को जेल भेजा गया था अस्थानिय अस्तर पे सभी अभिद्टों के विरुद्ध 25,000 पहले फिर बाद में उसकी नाम राशी को 50,000 बढ़ा के किया गया था तथा उसमें से पांच व्यक्तियों के विरुद्ध धाई लाख का इनाम पुलिस महानी जचक के द्वारा पांच मार्च को किया गया है इस विवेचना के शुरुवात से ही इस घटना के तत्काल बात ये सबको बताया जा चुका था कि इसका कोई भी व्यक्ति जो इस हत्याकांड में सामील है बचने नहीं पाएगा और सभी लोग कानून के दाएरे में लाए जाएंगे साथ ही साथ जो लोग ऐसे व्यक्तियों को चुपाते हैं या शर्म देंगे वो भी इनको अभीक्तों को चुपाने और उस हत्याकांड में मदद करने के भागिदार होंगे आज सुबह प्रियागराज पुलिस को एक उलेखनिय सफलता मिली जब इस शूट आउट में सामिल उस्मान जो की कौडियारा थाने का प्रियागराज का रहने वाला था वो उसी थाना छेत में एक साहसिक मुद्भेड में घायल हुआ इसमें हमारे प्रियागराज की टीम थी जिसमें थाना प्रभारी कौडियारा प्रभारी खीरी और थाना देप शंकरगर यह स्वेम सामिल थे तदा इनके जो टीम थी वो भी शामिल थी इस दौरान हमारे एक अरक्षी नरेंद्र वो भी घायल हुआ है जिसका उपचार चल रहा है घायल उसमान को ततकाल अस्पताल शिफ्ट किया गया जहां इलाज के दौरान उसकी मिर्तिव हुई उप्रोक्त उसमान पे पचाहजार का इनाम था तथा सभी चैनलों के माध्यम से जो वीडियो प्रसारित हुआ था उसमें ये व्यक्ति मिर्तक उमेश पाल को तथा हमारे जवान को गोली मारते हुए देखा जा सकता है इसके पास से एक 32 बोर की अवायद पिस्टल तथा कुछ जीवित और खोका कार्थूस भी बरामत हुए हैं आगे की जो विधिक प्रक्रिया है वो अमल में लाई जा रही है इस दवरान प्रियागराज विगास प्राधिकरन के द्वारा इस घटना में सम्मलित लोगों को जिन्होंने अवैज तरीके से घरत्यादी बना रखे थे उस पे द्वस्तिकरन की वैधानिक कारवाई की गई है और ये एक प्रक्रिया पहले से ही चल रही थी इस दवरान पर्याप सुरक्षा वेवस्ता मोहया कराई गई है उत्तर प्रदेश पुलिस यह स्वस्ट कर देना चाहती है कि इस जगन हत्यकान में जो भी व्यक्ति शामिल रहा है उसको कानून के समक्ष प्रस्तूत करने के लिए हम पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं और हमारी सारी टीमें लगी हुई है यह अभियुक्त जहां भी होंगे हम उनको गिरफतार करेंगे तथा सक्षम नयाले के सामने पेश करेंगे तथा जल से जल सभी एविडेंसेज कलेट करके कि वोट में वोट के समक्ष प्रस्तूत करेंगे तथा इनके सफल कि प्रेजिकूशन की हर संभव प्रयास करेंगे कि धन्यवाद कि यह सभी विवेचना के बंदू है वैसे हमारा सभी एजेंसी और सभी जो अन्य राज्ये हैं सबके साथ हमारे अच्छा समनवे हैं और रियल टाइम वैसिस पर हम इंफ्रोमेशन के शेरिंग करते हैं यह जेनरल मैं बता रहा हूं और जहां तक इस घटना के विवेचना से समंधर उसमें विवेचना चल लही है और मैंने आपको प्रस्प्रस्ट किया है कि अपरादी जहां भी होंगे हम उनको ढूंड निकाले में पूरे घटना करम में जो सदाकत इत्यादे की गिरफतारी हुई और अन्य जो साक्षिक्तित किये गए हैं उसके हिसाब से यह उसमान ही है और जो प्रशन आपके दोरा पूछा जा रहा है इसके बारे में गहन विवेचना चल लही है जब चीज़ें पुष्ट होंगी हम प्रस के साथ शेयर करें हम सभी नामजद अभ्यक्तों के गिरफतारी का जल से जल प्रयास कर रहे हैं और जल से जल उनको हम गिरफतार करके सक्षम ने आले के सामने पेश करें सब यह विवेचना के पहलू है इस पर ओपन डोमेंड में बात करना विवेचना के हित में भन्यवाद कई अपराधी पकले गये हैं कई मारे गये हैं अब तक उमेश पाल हट्याट्रांट की वजह चाने कर लिए यह उमेश पाल राजूपाल हत्या कांड के प्रमुग गवाह थे और इस लगातार जो इसमें नामजद अभ्यूक्त रहे हैं उनके वृद्ध गवाही दे रहे थे और यह रंजिश प्रथम दिश्टिया उभर के आई है जिसके कारण यह घटना कारित हुई यह कोई भी व्यक्ति जो लंबे समय तक प्राइवेट जीवन में रहता है उसके तरह तरह के पहलू रहते हैं फिलहाल जो जिस कारण यह घटना हुई है उस वह प्राइम अफसाई गवाही देने के सब्सक्राइब यह जैसे मने आपको बताया कि घर के जो इसके कंप्लेनेंट हैं उनके द्वारा इसमें जो नामजद अभ्यूक्त किये गए हैं उसके अलावा सभी पहलूओं पे विस्तित विवेचना चल लही है और इसमें कोई भी व्यक्ति बक्षा नहीं जाएगा चाहे वो कितना भी रसूख का झाल